कोरोना महामारी के बीच बिजले आउटसोर्स कर्मचारी निरंतर जुनता की सेवा में लगे हुए हैं अपनी जान को जोखिम में डाल कर दिन रात काम कर रहे हैं कर्मचारी ने मध्यप्रदेश सरकार से मांग की है कि कोरोना के चलते देश की सेवा में डॉक्टर और पुलिस की तरफ बिजले आउटसोर्स के कर्मचारी भी अपना महत्वपूर्न योगदान दे रहे हैं इससे सरकार द्वारा उनको दिये जाने वाला 50-50 लाग का भी मां हमें भी मिलना चाहिए कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच निरंतर सेवा देने वाले बिजले आउटसोर्स कर्मचारी ने मांग करते हुए कहा कि प्रदेश में जुनता की सेवा के लिए तकनीकी पावर स्टेशन पर कारे कर रहे इन कर्मचारियों की जान की सुरक्षा की परवा ना तो पहले कमलनात सरकार ने की थी और ना ही अब शिवराद सरकार कर रही है कोरोना महामारी से बचने के लिए सरकारिन कर्मचारियों को किसी भी प्रकार का सैनेटाइजर, मास्क और गलब्स प्रदान नहीं कर रही जो कि फिलहाल शासन और प्रशासन की प्राथमिक जिम्मेदारी है प्रदेश के सभी आउट्सोर्स कर्मचारियों ने एक सुर में शिवरात सरकार से 50-50 लाग के बीमा की मांग उठाई है उन्होंने अपनी मांग में बताया कि बीमा ना केवल कोरोना महामारी में अनिश्चित घटना में भी हो सकता है बीमा तकनीकी कारे करने के दोरान होने वाली घटनाओं पर भी कर्मचारियों को सहायता की रूप में प्रदान होना ही चाहिए साथी बिजले आउट्सोर्स कर्मचारियों की जौब नियमित नहीं है फिर भी इस वैश्विक महामारी में शासन के साथ कंदे से कंदा मिला कर नियमित रूप से अपनी सेवाएं दे रहे है पाव जूदिस के सरकार के सामने अपनी बात रखने पर कमलनाथ सरकार ने लाठी डंडों से मार करूने खदेर दिया था अब कर्मचारी शिवराज सरकार की और उम्मीद लताए बैठेंगे आने बाला समय ही बताएगा कि कर्मचारियों के हितने सरकार कोई कदम उठाएगी या थे बिजली आउट्सोर्स कर्मचारी हों वरतमान समय में पूरे प्रदेश में बिजली आउट्सोर्स कर्मचारी अपनी सेवाय प्रदान कर रहा है लेकिन ना हमारी जाब नियुमित है और एकदम नियुन्तन वेतनमान 7000 से 12000 जैसे नियुन्तन वेतन में हम सभी काम कर रहे हैं इसके साथ ही जैसे सभी नियुमित करमचारियों को बीमा 50 लाग तक के बीमा का सरकार ने घुशना कर लिए तो हमारे पास ऑफिसेली कुछ आया नहीं है कि हमारा भी ये बीमा होगा और साथ ही ना ही हम लोगों को अनकुमपन युखती है तो सरकार से हमारा यही निवेदन है कि समस्त मद्यपुर्देश आउट्सोर्स करमचारियों को 50 लाग तक का बीमा प्रदान करे और भविश्य में हमारी जाब को नियुमित करे